हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung के मोबाइल में वन you आई कोई सा भी हो, one U I two point zero, two point three, two point five, three point zero या वन पॉइंट जीरो या कोई सा भी वन you आई हो, उसके अंदर आप देखेंगे सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग में जाएंगे तो आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलता है, इसका नाम रहता है advanced features. उसके अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर्स रहते हैं जो बहुत काम के होते हैं। एडवांस फीचर उसका नाम से ही समझ में आता है कि कुछ खास फीचर्स होते हैं, तो उन फीचर्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं या बोल सकते हैं ऑल फीचर जो उसके अंदर है, मैं हर एक फीचर का आपको बताऊंगा क्या यूज़ है और कैसे यूज़ कर पाएंगे। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको एडवांस सेटिंग के बारे में बताने वाला बोल रहा हूँ कि advanced features बताने के लिए बात कर रहा हूँ। उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के जाना है आपको सेटिंग में। जैसे ही आप सेटिंग में जाएंगे, आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको और आपको मिलने वाला है एडवांस फीचर का ऑप्शन। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ सबसे ऊपर मिलने वाला है साइड की का ऑप्शन। ये साइड की का जो ऑप्शन सबसे पहला मिलता है उसके अंदर होता क्या है दोस्तों, ये क्विक ऑप्शन के लिए ये रहता है। अगर आप जैसे ही यहाँ पर डबल बार क्लिक करेंगे, डबल बार आप जैसे ही क्लिक करेंगे या डबल बार प्लेस करके रखेंगे तो ऑटोमेटिक कैमरा ओपन हो जाता है। तो ये इसके लिए होता है। आप चाहें तो यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से जो करना चाहें आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। कोई दूसरी ऐप को अगर लिंक कराना चाहें तो आप यहाँ पर लिंक करा सकते हैं। ये देखिए, जैसे ही मैं दो बार पावर की को ऑन दबाऊंगा तो ये कैमरा ऑटोमेटिक ओपन हो गया। आप चाहें तो यहाँ पर ऐप्स में जाके इसको दूसरी ऐप्स में भी मॉडिफाई कर सकते हैं ताकि वो ऐप ओपन हो जाए। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको एसेसरीज का ऑप्शन मिल रहा है। एसेसरीज में जाएंगे, ऑटोमेटिक अनलॉक का, तो ये ज़्यादा काम का फीचर है नहीं। उसके बाद नीचे आपको मिल रहा है call and text on other device. ये samsung के अदर डिवाइस पे काम करता है। अगर आपके samsung का अदर डिवाइस है तो आपके कॉल और जो टेक्स्ट है आपके उस मोबाइल पे भी आएंगे और इधर भी आने आएंगे। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है लिंक टू विंडो का। ये माइक्रोसॉफ्ट का अगर आपके पास विंडो इंस्टॉल्ड है तो वहाँ पर आपको लिंक टू विंडो का ऑप्शन से वर्क करेगा और आपके जो मैसेज, कॉन्टैक्ट, सब चीज़ें वहाँ पर आपकी आ जाएंगी। आप देखिए नीचे लिखा भी हुआ है access your text, notification and recent photo and more, सब आप वहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। उसके नीचे आपको सबसे अच्छा कमाल का ऑप्शन मिल रहा है स्मार्ट पॉपअप व्यू। ये ऑप्शन आप यहाँ पर पॉपअप मैसेज, पॉपअप, आपने पॉपअप की तरफ पॉपअप होता क्या है मैं आपको बता दूं। लाइक अब मैं यहाँ पर इसको ऐसा कर लेता हूँ। यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पे जाना है, यहाँ कर लेना है ओपन पॉपअप व्यू। आप जैसे ही पॉपअप व्यू में करेंगे आप देखेंगे छोटी सी स्क्रीन हो गई। आप इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। ये है पॉपअप स्क्रीन। तो आप यहाँ पर उन ऐप्स का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं कि ऑटो पॉपअप हो जाए। व्हाट्सअप पे कोई मैसेज आएगा तो ऑटोमेटिक पॉपअप के नाम पॉपअप शो होने लग जाए, तो ये ऐसा वर्क करता है। तो यहाँ पर पर्टिकुलर आप ऐप सेलेक्ट कर सकते हैं कौन कौन सी ऐप को आपको पॉपअप में लेना है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिल रहा है स्क्रीनशॉट का ऑप्शन, वहाँ जाएंगे, वहाँ पर आपको स्क्रीन टूल बार का ऑप्शन मिल रहा है, डिलीट एंड शेयर स्क्रीनशॉट मिल रहा है। सबसे ऊपर जाएंगे डिलीट स्क्रीनशॉट टूल बार का, ये नीचे की तरफ देखेंगे यहाँ पर टूल बार मिलता है। यहाँ पर आपको अगर कोई क्या बोल सकते हैं लार्ज स्क्रीनशॉट लेना है तो ये टूल बार काम आता है। वहीं पर ही आपको कोई फ़ोटो को स्क्रीनशॉट लेने के बाद डायरेक्ट ही आपको उसको शॉर्ट करना है या क्रॉप करना है तो डायरेक्ट आप यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं और वहीं से शेयर कर सकते हैं। कैसे? लाइक ये मैं यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट लेता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिया, आप नीचे देखेंगे टूल बार आ गया है। तो यहाँ पर मेरे को करना है क्रॉप पे क्लिक। क्रॉप वाले आइकन पे आप देखेंगे यहाँ पर तीन ऑप्शन दिख रहे हैं आपको, ये आपको तीन ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर मेरे को जाना है क्रॉप के लिए। अब जैसे ही मैं क्रॉप पे जाऊँगा तो ऑटोमेटिकली आपको क्रॉप का एरिया दिख जाएगा। आपको बस यहाँ पर करना है सेव। सेव करने के बाद आप डायरेक्ट इसको यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं। तो बहुत ही कमाल का फीचर है ये, बहुत काम का ये टूल बार है जो बहुत यूज़फुल है मेरे हिसाब से, बहुत काम का है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, बैक करेंगे, डिलीट स्क्रीनशॉट। जैसे ही आप शेयर करेंगे टूल बार के थ्रू, जैसे ही आपने शेयर करा तो फोटो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी, आपके वहाँ पर सेव नहीं होगी। तो आप यहाँ पर उसको भी कर सकते हैं और यहाँ पर आप चाहें तो उसका फॉर्मेट भी चेंज कर, चेंज कर सकते हैं, जेपीजी या पीएनजी। उसकी तरफ बाहर आएंगे आपको मिलेगा ये नीचे की तरफ डायरेक्ट शेयर का ऑप्शन, जिसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई तो बहुत ही अच्छी वीडियो थी, या बोल सकते हैं बहुत कमाल का फीचर है। तो उसके लिए मैं आपको लिंक दे दूंगा आई बटन पे, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद मिल रहा है आपको रिड्यूस एनिमेशन का ऑप्शन। रिड्यूस एनिमेशन होता क्या है दोस्तों, आप देखेंगे जब मैं यहाँ से बैक आ रहा हूँ, या बोल सकते हैं लाइक मैंने इस ऐप में हूँ, यहाँ से मैं बैक आ रहा हूँ तो आप देखेंगे एनिमेशन थोड़ा सा वर्क कर रहा है। अब मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। इसको ऑन करने के बाद आप बैक आएंगे, आप देखिएगा एनिमेशन कोई नहीं आएगा, एनिमेशन कोई नहीं, नॉर्मली जैसा चलता है उससे स्पीड फास्ट हो जाती है, एनिमेशन नहीं आएंगे, विदाउट एनिमेशन वर्क होना चालू हो जाता है। उसके बाद नीचे आएंगे आपको मिल रहा है मोशन एंड गैजेट्स का, जितने भी आपके मोबाइल में क्या बोलते हैं सेंसर हैं ये सब इसमें वर्क करते हैं। सबसे ऊपर मिल रहा है आपको double double tap to wake up का ऑप्शन। उसमें क्या होता है दोस्तों, अगर आपने मोबाइल को ऑफ कर दिया या बोल सकते हैं मोबाइल लॉक स्क्रीन पे आप जैसे ही डबल टैप करेंगे तो मोबाइल की स्क्रीन ऑन हो जाएगी। तो डबल टैप वाला है इसलिए काम करता है। स्मार्ट हिस्ट्री ये होता है, अगर आप कंटिन्यू मोबाइल को देख रहे हैं, जैसे कोई आप कुछ पढ़ रहे हैं उसके अंदर, जब तक आप देखते रहेंगे जब तक आपका मोबाइल की स्क्रीन ऑटो ऑफ नहीं होगी, तो ये उसके लिए होता है। बट ये बैटरी ज़्यादा खाता है क्योंकि कैमरा एक्सेस करता रहता है, जब तक आप देख रहे हैं जब तक वो वहाँ से हटेगा नहीं, तो इसलिए मैंने उसको बंद कर रखा है। उसके नीचे आता है स्मार्ट अलर्ट का ऑप्शन। स्मार्ट अलर्ट में होता क्या दोस्तों, अगर आपके पास कोई नोटिफिकेशन पेंडिंग पड़ी है लाइक मैसेज या मिस कॉल, तो जैसे ही आप अपने मोबाइल को यूं पकड़ के आप यूं की तरफ करेंगे तो आपको वाइब्रेट का एहसास हो जाएगा कि कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन पेंडिंग है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया है कैसा, जैसे ही आप उसको मूव करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपके पास कुछ ना कुछ पेंडिंग पड़ा हुआ नोटिफिकेशन। उसके नीचे इजी म्यूट का ऑप्शन आप देख रहे हैं यहाँ पर।
अगर आपके पास कोई कॉलिंग आ रही है तो आप यहाँ पर डायरेक्ट उसको म्यूट कर सकते हैं, लाइक ऐसे यहाँ पर स्क्रीन पर रख के तो म्यूट हो जाएगा, और चाहें तो आप यहाँ पर ऐसे करेंगे तो भी म्यूट हो जाएगा कॉल आपका। म्यूट मतलब आपकी रिंगटोन म्यूट पे चली जाएगी और कॉल आपका आता रहेगा। तो ये इस चक्कर, इस वर्कर में काम करता है। उसके नीचे आपको मिल रहा है प्लाम स्वेप टू कैप्चर। ये स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको एक कैप्चर दिया जाता है शॉर्टकट, उसके लिए आपको यूँ करेंगे तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है टाइप का ये स्क्रीनशॉट लेने का, बट बट अच्छा है स्क्रीनशॉट। ये देख सकते हैं स्क्रीनशॉट आ गया है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, अगर एक दो बार आप करेंगे तो आपको स्क्रीनशॉट लेने में मज़ा आ जाएगा। इसमें भी ये गैजेट्स या बोल सकते हैं सेंसर के थ्रू स्क्रीनशॉट लिया जाता है। उसके बाद नीचे मिल रहा है swipe call and send message का ऑप्शन। ये samsung की सबसे खास जो फीचर है या बोल सकते हैं प्री डिफाइन या बहुत पुराना फीचर है जो काम कर रहता है। कैसे, आप यहाँ पर किसी को भी स्वाइप इधर करेंगे राइट साइड तो ये कॉल पे चले आएगा, और अगर आप इसको लेफ्ट साइड करेंगे तो ये मैसेज में चले जाएगा। तो ये लाइफ टाइम पुराना इनका ये पुराना स्क्रीनशॉट या बोल सकते हैं पुराना गैजेट है जो हमेशा ही के लिए रहता है और samsung मोबाइल में प्री इंस्टॉल होता है। उसके बाद दोस्तों अगर आप जाएंगे एडवांस फीचर में, वहाँ पर आप बैक की तरफ आएंगे, नीचे मिल रहा है आपको वन हैंड मोड का। वन हैंड मोड इसलिए काम आता है अगर आप चाहते हैं कि छोटी स्क्रीन करके देखना तो उसमें काम आता है, तो ये ज़्यादा है नहीं मेरे हिसाब से काम का। नीचे की तरफ आएंगे आपको गेम लॉन्चर का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप चाहते हैं गेम वेम खेलते हैं तो आप यहाँ पर उसको इनेबल कर दीजिए तो गेम लॉन्चर आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। यहाँ अगर आप मान लो व्हाट्सअप पे अगर आप डबल व्हाट्सअप चलाना चाहते हैं या कोई भी ऐसा ऐप जहाँ आप डबल यूज़ करना चाहते हैं तो आप इन ऐप्स में आप देख रहे हैं प्री सपोर्टेड ऐप, आप उस पर क्लिक कर दीजिए और उसकी एक अलग से ऐप वहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। आपके ऐप स्क्रीन पे अलग ही ऐप हो जाएगा, वहाँ आप दूसरा नंबर लॉगिन करके उसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आ रहा है आपको पैनिक मोड का ऑप्शन मिल रहा है। पैनिक मोड वो होता है जब आप कोई इमरजेंसी में फंसे हो, आप देख रहे हैं यहाँ पर press the power key three time to call the emergency एक सौ बारह। If you are in an emergency situation you can also send S O S message attach picture. आप यहाँ पर उन कॉन्टैक्ट को सेव कर सकते हैं या उन कॉन्टैक्ट के नंबर डाल सकते हैं। जब आप इमरजेंसी में होंगे वो वहाँ पर मैसेज सेंड हो जाएगा उन लोगों को इमरजेंसी में। तो ये ऐसे वर्क करता है। तो ये थे एडवांस फीचर के कुछ एडवांस फीचर या बोल सकते हैं सारे एडवांस फीचर जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। Thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you.